टी ट्वेंटी वर्लकप से पहले लगा पाकिस्तान को जटका स्टार खिलाडी को लगी चोट क्या बढ़ेगी पाकिस्तान की मुश्किल पाकिस्तान बना न्यूजिलैंड के बीच न्यूजिलैंड में त्रिकोणी सीरीज का फाइनल मुखाबरा खेला गया आपको बता दे इस मुखाबरे में पाकिस्तान की टीम ने न्यूजिलैंड को शिकस्त देते हुए त्रिकोणी सीरीज अपने नाम कर ली विश्व कब से पहले पाकिस्तान की ये जीत बाकी टीमों को बहुत बड़ी चुनाती है क्योंकि पाकिस्तान अपने देश में तो हारा लेकिन न्यूजिलैंड जैसे विदेशी सरजमी पर उन्होंने जीत हासिल कर ली लेकिन न्यूजिलैंड की टीम को हराने के बावजूद भी पाकिस्तानी टीम को एक बड़ा जटका लगा है और ये बड़ा जटका उन्हें एक स्टार खिलाडी के चोटिल होने से लगा है आपको पता दे कि न्यूजिलैंड की बल्लेबाजी के दौरान स्टार खिलाडी आसिफ अली गंभीर रूप से चोटिल हो गए और उन्हें मैदान से बाहर जाना पड़ा मामला उस वक्त का है जब न्यूजिलैंड बल्लेबाजी कर रही थी और डीप मिड्विकिट की तरफ फिल्डिंग करते हुए आसिफ अली ने गेंद को चौका जाने से बचाने के लिए डाइव लगा दी इस दोरान वो बाउंडरी तो नहीं रोक पाए और उनका घुटना जमीन सड़ गया जमीन पर घुटना लगने के वजह से आसिफ अली गंभी रूप से चोटिल हो गए वो मैदान के बाहर लेटे हुए नजर आए बता दे कि फिर उसके बाद उन्हें मैदान से बाहर भी ल मश्किल हो जाएगी क्योंकि आसिफ अली के रहने से टीम को मिडल ओर में अच्छी मजबूती मिल जाती है साती साथ आसिफ अली एक विस्फोटक बल्लेबास भी हैं तो ऐसे में वो फिनिशर की भूमे का भी निभा सकते हैं आपको याद ही होगा साल 2021 में कैसे आसिफ अली इने पाकिस्तान को एहम भूमी का निभा की दी थी जब अंत में फिनिश करने की बात आई थी देखने दिल्चस्प होगा कि क्या आसिफ अली पूरी तरहां से फिट होकर पाकिस्तान की टीम में वापस लोटते हैं या फिर T20 विश्व कब से पहले पाकिस्तान की टीम को ए बने रहिए वन इंडिया के साथ